हेलो स्टूडेंट्स, आज की स्लाइड में हम देखने जा रहे हैं IV फ्लूइड्स के बारे में और हम देखेंगे कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो वो IV फ्लूइड से NORCET एग्जामिनेशन में हमसे पूछ सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, IV फ्लूइड दो टाइप के होते हैं बच्चे, एक होता है क्रिस्टलॉइड और एक होता है कोलोइड। क्रिस्टलॉइड और कोलोइड में क्या डिफरेंस है बच्चे? मेनली क्रिस्टलॉइड में वाटर होता है, वाटर सॉल्यूबल मॉलिक्यूल्स होते हैं, लेकिन प्रोटीन और इनसॉल्यूबल प्रोटीन नहीं होते हैं। जबकि कंपेयर किया जाए कोलोइड से तो कोलोइड में प्रोटीन्स भी लार्ज अमाउंट में होते हैं, लार्ज, लार्ज मॉलिक्यूल भी होते हैं और इनसॉल्यूबल मॉलिक्यूल्स भी होते हैं। तो क्रिस्टलॉइड्स में प्रोटीन एंड इनसॉल्यूबल प्रोटीन नहीं होते हैं, जबकि कोलोइड में प्रोटीन, लार्ज मॉलिक्यूल और इनसॉल्यूबल मॉलिक्यूल होते हैं। चलिए अब क्रिस्टलॉइड को फर्दर हम डिवाइड करते हैं उसकी टोनिसिटी के बेसिस पे तीन टाइप्स में, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक एंड हाइपरटोनिक। बच्चे टोनिसिटी के बेसिस पे हम इसको, अ, डिवाइड करते हैं। सबसे ज़्यादा पूछे और कॉमनली पूछे जाने वाला क्वेश्चन है आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक के एग्जाम्पल। तो डिस्कस करते हैं आइसोटोनिक। बच्चे आइसोटोनिक फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं जिसमें सॉल्वेंट और सॉल्यूट की मात्रा जो होती है बच्चे वो सेम होती है। सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट की मात्रा सेम होती है एज जितनी की होती है ब्लड की। ब्लड की जो ऑस्मोलैरिटी है और इस सॉल्यूशन की जो ऑस्मोलैरिटी है बच्चे वो सेम होती है। ज़्यादा ज़रूरी है एग्जाम्पल्स याद रखना। तो आइसोटोनिक के तीन ही एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं बच्चे। एक होता है 0.9% नॉर्मल सलाइन, जो हम एनएस यूज़ करते हैं वो आइसोटोनिक है। Ringer lactate and 5% dextrose in water. तीन चीज़ें याद रखना, तीन ही एग्जाम्पल हैं आइसोटोनिक फ्लूइड के। एक है आपका 0.9% एनएस नॉर्मल सलाइन, 0.9% RL and 5% dextrose in water. बच्चे काफ़ी बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं 5% डेक्सट्रोज इन वाटर आइसोटोनिक है या हाइपोटोनिक है। तो ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बच्चे, 5% डेक्सट्रोज इन वाटर में डेक्सट्रोज है, तो जब हम इसे एडमिनिस्टर कर रहे होते हैं तो यह आइसोटोनिक होता है, लेकिन जब ये बॉडी के फ्लूइड बॉडी में जाता है तो बॉडी क्या करती है, डेक्सट्रोज को यूज़ कर लेती है, जिसकी वजह से अब डेक्सट्रोज नहीं है, सिर्फ वाटर ही वाटर है। तो ये जो सॉल्यूशन बन जाता है बॉडी में जाने के बाद यह हाइपोटोनिक बन जाता है। तो इसीलिए काफ़ी बार पूछा जाता है कि 5% डेक्सट्रोज इन वाटर बॉडी में जाने के बाद क्या बन जाता है, तब तो आंसर जाएगा हाइपोटोनिक। लेकिन अगर पूछा जाए कि जनरली बॉडी में डालने से पहले ये सॉल्यूशन कैसा होता है तो हम बताएंगे आइसोटोनिक। इसीलिए हम इसे आइसोटोनिक के एग्जाम्पल के अंडर पढ़ रहे हैं।
तो तीन चीज़ें, N S R L N, five percent dextrose in water, okay. तो ये तीन एग्जाम्पल हैं आइसोटोनिक के। चलिए आगे बात करते हैं हाइपोटोनिक के। तो हाइपोटोनिक में बच्चे तीन चीज़ें याद रखिए। अगर आप एन एस को हाफ कर दोगे, अगर आप 0.9 का हाफ कर दोगे 0.45, तो ये हाइपो बन जाएगा। अगर आप 0.9 का वन बाई थ्री कर दोगे, हाफ करने में हाइपो वन बाई थ्री यानी zero point three three percent N S, तो ये हाइपो बन जाएगा। अगर आप 0.9 का वन बाई फोर कर दोगे यानी कि 0.225%, तब भी ये हाइपो बन जाएगा। तो याद रखना हाइपो के तीन एग्जाम्पल क्या हैं, एन एस को एक बट्टा दो भाग में तोड़ देना, या फिर उसका एक बट्टा तिहाई भाग, या फिर एक बट्टा वन बाई फोर। तो ये तीनों जो सॉल्यूशन होंगे बच्चे, ये हाइपोटोनिक का एग्जाम्पल होंगे। चलिए, काफ़ी बार वो पूछता है 0.45% आप सॉल्यूशन है, आप क्या कंसीडर करोगे, हाइपोटोनिक। तो हम एन एस को जब भी ब्रेक डाउन करें आप याद रखिएगा हाइपोटोनिक। नेक्स्ट है बच्चे हाइपरटोनिक। अभी हाइपरटोनिक के एग्जाम्पल क्या क्या हैं, हाइपरटोनिक के एग्जाम्पल हैं, आप देखेंगे हाइपरटोनिक सॉल्यूशन वो, वो सॉल्यूशन होते हैं जिनमें जो मॉलिक्यूल है यानी सॉल्यूट है उसकी कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है बच्चे एज कंपेयर टू सॉल्वेंट। जिसमें घोला जाता है उसको सॉल्वेंट बोला जाता है बच्चे, और जिसको घोला जाता है उसको सॉल्यूट बोला जाता है। जैसे मैं नमक को घोल रहा हूँ तो नमक होगा सॉल्यूट, और पानी में घोल रहा हूँ उसको तो पानी होगा सॉल्वेंट। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन होते हैं बच्चे जिसमें सॉल्यूट के अमाउंट ज़्यादा होता है, उसकी टोनिसिटी ज़्यादा होती है। मान लो कि मैं एक ग्लास पानी में दो ग्लास यहाँ पर नमक ऐड कर दूँ, सॉल्ट ऐड कर दूँ, तो बच्चे क्या होगा, इसकी टोनिसिटी बढ़ जाएगी, इसकी ऑस्मोलैरिटी बढ़ जाएगी। और ये बच्चे जब भी ऑस्मोलैरिटी ज़्यादा होती है हम कहते हैं हाइपरटोनिक। हाइपोटोनिक में क्या होता है बच्चे, एक गिलास मान लो आपके पास पानी है, उसमें सिर्फ एक चुटकी नमक डाला गया हो, यानी कि बच्चे सॉल्वेंट ज़्यादा है, सॉल्यूट बहुत कम है, हाइपोटोनिक। सॉल्वेंट कम है, सॉल्यूट काफ़ी ज़्यादा है, हाइपरटोनिक। ऑस्मोलैरिटी पे डिपेंड करता है बच्चे, ऑस्मोलैरिटी। चलिए, तो हाइपरटोनिक के एग्जाम्पल क्या क्या है बच्चे, थ्री परसेंट सलाइन, तीन परसेंट एन एस, पाँच percent N S, three percent normal saline, five percent saline, ten percent dextrose. Important है, पूछा जाता है कई बार। टेन परसेंट डेक्सट्रोज किसमें, वाटर में। अभी तक हमने कितना परसेंट वाटर पढ़ा था, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज अगर वो वाटर में मिला दे तो एग्जाम्पल होता है आइसोटोनिक, जबकि अगर टेन परसेंट डेक्सट्रोज को वाटर में मिला दे तो कहेंगे हाइपरटोनिक। उसी तरीके से बच्चे अगर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज को लेकिन वाटर में नहीं एनएस में मिला दे, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज को वाटर की जगह अगर एनएस में डिजोल्व किया गया है तो वो, वह भी एग्जाम्पल किसका होगा बच्चे, वह भी एग्जाम्पल होगा हाइपरटोनिक का। तो याद रखिएगा, या तो टेन परसेंट डेक्सट्रोज वाटर में या फिर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज लेकिन वाटर की जगह zero point nine nine percent N S में। और नेक्स्ट आता है five percent dextrose zero point four five percent N S में, यानी कि अगर एन एस में इसमें ऐड कर दिया जाए फाइव परसेंट डेक्सट्रोज तो ये हाइपरटोनिक बनेगा, और अगर इसमें भी ऐड कर दिया जाए five percent dextrose zero point four five में तो भी बच्चे ये क्या बनेगा, हाइपरटोनिक बनेगा। तो फाइव परसेंट एन एस में डेक्सट्रोज या फिर five percent dextrose zero point four five N S में, दोनों ही कंडीशन में यह हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बनेगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है five percent dextrose in R L, sorry five percent dextrose in R L. अगर पाँच परसेंट डेक्सट्रोज को आर एल में मिक्स कर दिया जाए, यानी आर एल में फाइव परसेंट डेक्सट्रोज है तो वो भी क्या होता है, हाइपरटोनिक। तो याद रखिएगा तीन परसेंट सलाइन, फाइव परसेंट सलाइन या फिर टेन परसेंट डेक्सट्रोज ले लो और उसको मिक्स कर दो वाटर में, या फिर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज उसको मिक्स कर रहे हैं zero point nine percent N S में, या फिर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज उसको मिक्स कर रहे हैं zero point four five N S में, या फिर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज उसको मिक्स कर रहे हैं आर एल में। तो सिर्फ फाइव परसेंट को जब वाटर में मिक्स करेंगे तो वो आइसो का एग्जाम्पल होगा, लेकिन अगर किसी और चीज़ में ऐड कर रहे हैं बच्चे तो वो एग्जाम्पल होगा हाइपरटोनिक का। चलिए आप देखते हैं कुछ क्वेश्चंस जो कि बनते हैं IV FLUID वाले चैप्टर से। तो पहला जो क्वेश्चन है बच्चे, पहला जो क्वेश्चन है डिस्कस करता हूं मैं आपके साथ, वो कह रहा है कि टॉर्निकेट, बच्चे टॉर्निकेट कहां पर बांधते हैं? जहां पर वेनी पंचर साइट है, जहां से आपको ब्लड निकालना है, उसके कितने ऊपर बांधेंगे, कितने सेंटीमीटर ऊपर आप टॉर्निकेट बांधेंगे? तो आंसर जाता है बच्चे, टॉर्निकेट हम जो बांधते हैं वो 15 टू 20 सेंटीमीटर ऊपर बांधते हैं या दूर बांधते हैं, या फिर 6 से 8 इंचेस। आपको पता होगा एक इंच कितना होता है बच्चे, ये प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए, 1 inch is equal to how many centimetre. Okay, तो 15 टू 20 सेंटीमीटर या फिर 6 टू 8 इंच आंसर होगा अगर वो पूछे कि कितने दूर हम टॉर्निकेट बांधते हैं वेनी पंचर साइड से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है बच्चे वो आता है आईवी थेरेपी को हैंग किया जाता है आईवी बॉटल में, आईवी पोल में कितने सेंटीमीटर? तो आंसर जाएगा बच्चे, जो आईवी थेरेपी हम देते हैं उसको हैंग कितने ऊपर करते हैं, आंसर जाएगा 35 इंचेस एंड अबव। याद रखिएगा एनीमा का काफ़ी बार पूछा हुआ है, इस बार वो पूछ लेगा आपसे आईवी थेरेपी का। तो आईवी थेरेपी को बच्चे 35 इंचेस या अबव रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5% ग्लूकोज प्लस एनएस का मतलब क्या है? ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है। तो बच्चे हम कहेंगे अगर उसने लिखा है 5% ग्लूकोज प्लस एनएस, तो इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि हर 100 एमएल में, हर 100 एमएल में 5% तो ग्लूकोज है, 100 एमएल में 5% तो ग्लूकोज है और 0.9% सोडियम क्लोराइड है। अगर वो कहता है, ये क्वेश्चन डायरेक्टली बहुत बार पूछा हुआ है, 5% ग्लूकोज प्लस एनएस मीन्स 5% 100 एमएल में, बच्चे वो लिखेगा 1000 एमएल में, वो आंसर गलत है। 100 एमएल में 5% तो ग्लूकोज है और 0.9% सोडियम क्लोराइड है, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट आता है, एक टर्म आती है बच्चे फेलेबोटॉमी, ये टर्म याद रखिए फेलेबोटॉमी। तो फेलेबोटॉमी वर्ड से आप क्या समझते हैं बच्चे? आंसर जाएगा, आंसर जाएगा कि आप रिमूव कर रहे हैं 250 टू 500 एमएल ब्लड, आप 250 से 500 एमएल ब्लड को रिमूव कर रहे हो पेरिफेरल वेन से। तो जो पेरिफेरल वेन है बच्चे, वहाँ से आप ब्लड विड्रॉ कर रहे हो और कितना कर रहे हो, 250 टू 500 एमएल ब्लड को आप विड्रॉ कर रहे हो पेरिफेरल वेन से, कहलाता है फेलिबोटॉमी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं आईवी कैनुला। ये क्वेश्चन इस बार का प्रोबेबल क्वेश्चन है बच्चे। आईवी कैनुला किससे बने हुए होते हैं? Made up of. IV cannula बने हुए होते हैं, आंसर जाएगा, आंसर जाएगा पॉलीटेट्राफ्लोरोइथाइलिन। याद रखना ये नाम, क्योंकि आने वाले एग्जाम्स में किसी न किसी एग्जाम्स में ये पक्का पूछेगा कि जो आईवी कैनुला होते हैं वो किसके बने होते हैं, पॉलीटेट्राफ्लूरोइथाइलिन। चलिए नेक्स्ट कुछ बात करते हैं कि कब चेंज करना होता है ट्यूबिंग को, कब चेंज करना होता है वेनी पंचर साइट को, कब चेंज करना होता है कैन्यूला को एंड कब चेंज करना होता है आईवी बॉटल को। तो याद रखना बच्चों, कभी भी आपसे पूछे तो आप जवाब देंगे कि ट्यूबिंग्स जो हम यूज़ करते हैं आईवी थेरेपी में, उसको 96 आवर्स के बाद आपको चेंज करना होता है। भूलिएगा नहीं, क्वेश्चन आता है। उसके बाद वो पूछेगा वेनी पंचर साइट, जहां पर आपने पंचर की है वेन, उस साइट को चेंज करना है 72 टू 96 आवर्स के बाद। थर्ड क्वेश्चन, जो कैन्यूला आपने लगाया है बच्चे उसको चेंज करते हैं 48 टू 72 आवर्स। और काफ़ी बार एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कैन्यूला को चेंज कब करेंगे, 48 टू 72 आवर्स। And next is IV bag. तो आईवी बैग जो है बच्चे, या जो बॉटल है उसको चेंज करते हैं 24 आवर्स में। तो फिर से रिपीट करेंगे, ट्यूबिंग्स को चेंज किया जाता है 96 आवर्स में, वेनी पंचर साइट को बच्चे चेंज किया जा रहा है 72 टू 96 आवर्स में, कैन्यूला को चेंज कर रहे हैं 48 टू 72 आवर्स में और बॉटल्स को चेंज कर रहे हैं 24 आवर्स में। चलिए अगला एक क्वेश्चन जो कि काफ़ी फेमस क्वेश्चन है बच्चे, वो पूछता है कि आरएल को रिंगर लैक्टेट कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है कौन से डिजीज़ कंडीशन में। तो हम बताएंगे कि ऐसे पेशेंट जिनको लीवर इम्पेयरमेंट है या फिर लीवर डिजीज़ है, उन पेशेंट में हम कभी भी आरएल नहीं देते हैं।
तो बच्चे याद रखेंगे आरएल को नहीं देंगे लीवर डिसफंक्शन में या फिर लीवर इंपेयरमेंट या लीवर डिजीज में आरएल को एडमिनिस्टर नहीं करते हैं, क्योंकि बच्चे रिंगर लैक्टेट इसका फुल फॉर्म है, तो इसमें होता है बच्चे लैक्टेट, और इस लैक्टेट को मेटाबोलाइज कौन करता है बच्चे? इस लैक्टेट को सबसे ज़्यादा मेटाबोलाइज करता है लीवर। तो अगर लीवर डैमेज है तो यह मेटाबोलाइज नहीं होगा, जिसकी वजह से लैक्टेट का अमाउंट बॉडी में बढ़ जाएगा। इसीलिए आरएल को कभी भी नहीं देते हैं लीवर इंपेयरमेंट के पर्सन को। नेक्स्ट बात करते हैं, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है बच्चे कि एक अडल्ट जो बॉडी वेट है उसका फ्लूइड कितना परसेंट उसके बॉडी वेट का बनाता है बच्चे? Body weight represent percentage of total body weight in average adult. तो एवरेज अडल्ट में कितना परसेंट बॉडी वेट बनाता है बॉडी फ्लूइड, तो आप बताएँगे 60%। अडल्ट्स की बात कर रहा हूं बच्चे में। तो body water represent how many percent of total body weight in average adult? 60%। लेकिन इन्फेंट का इस बार याद रखिएगा, क्योंकि हर साल वो पूछता है अडल्ट का 60%, 60%, तो इस साल वो आपसे पूछ सकता है इन्फेंट का। और इन्फेंट का कितना परसेंट बॉडी वेट बनाता है बच्चे? 70 to 80%, 70 to 80%, okay. And adult में 60% डायरेक्टली पूछा हुआ है target high N P R Yadav में। नेक्स्ट आता है इनसेंसिबल वाटर लॉस। बच्चे लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन के टाइम पे जो भी इनसेंसिबल वाटर लॉस होता है, डायरेक्टली बहुत बार दिल्ली एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है कि इनसेंसिबल वाटर लॉस कितना होता है। आंसर जाएगा, आंसर जाएगा 600 टू 800 एम एल जो होता है वो इनसेंसिबल लॉस होता है। ऐसा लॉस जैसे कि रेस्पिरेशन के थ्रू या उसके थ्रू, है ना, तो इनसेंसिबल लॉस कितना होता है बच्चे? 600 टू 800 एम एल। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेजर इंट्रासेलुलर कैटायन कौन होता है बच्चे? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है। सबसे मेन इंट्रासेलुलर कैटायन कौन है? पोटेशियम। लेकिन इस बार वो ये ना पूछ के ये पूछेगा कि मेजर सेकेंडरी इंट्रासेलुलर कैटायन कौन है, मेजर सेकेंडरी इंट्रासेलुलर कैटायन कौन है, और आंसर जाएगा मैग्नीशियम। तो याद रखें कि इंट्रासेलुलर कैटायन मेजरली पूछा जाएगा तो पोटेशियम, लेकिन सेकेंडरी उसके बाद कौन आता है तो आंसर जाएगा मैग्नीशियम। ये एक नया एमसीक्यू है और पूछा जाएगा। नेक्स्ट है बच्चे एक्स्ट्रा सेलुलर कैटायन सबसे मेन कौन सा है? आंसर जाएगा sodium, extra cellular cation sodium. Next है IV fluid not to be used in kidney disease. बच्चे फिर से वही बात, किडनी डिजीज में हम क्या यूज नहीं करते हैं? आर आर एल यूज नहीं करेंगे किडनी डिजीज में, क्योंकि बच्चे किडनी डिजीज जिस भी व्यक्ति को होती है आप नोटिस करेंगे कि पोटेशियम एक्सक्रीट आउट नहीं हो पा रहा है बॉडी से, तो उस पर्सन में पहले से पोटेशियम का लेवल बहुत बढ़ा हुआ होता है, हाइपरकेलीमिया देखने को मिलता है। और अगर इस पर्सन को आप आर एल दे दोगे तो आप जानते हैं रिंगर लैक्टेट में भी पोटेशियम होता है, तो उसमें पोटेशियम की वैल्यू और बढ़ जाएगी। इसीलिए बच्चे उस व्यक्ति को आरएल नहीं देंगे, तो जिसकी किडनी खराब है, क्योंकि उसमें हाइपरकैलेमिया का रिस्क है बच्चे, इसीलिए उसको आरएल नहीं इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो लीवर डिजीज़ हो, चाहे किडनी डिजीज़ हो, चाहे हाइपरकैलेमिया हो, तीनों ही चीज़ों में याद रखना आरएल कभी भी पेशेंट को ना दे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आपने एक टर्म सुना होगा बच्चे, इनफिल्ट्रेशन। इनफिल्ट्रेशन मतलब क्या होता है बच्चे? आपने जिस वेन में, जिस वेन में आईवी इंट्रोड्यूस किया था वो उस वेन से डिसलोकेट होके सबक्यूटेनियस टिश्यू में जा चुका है और सबक्यूटेनियस टिश्यू में फ्लूइड एक्यूमुलेट हो चुका है, जिसकी वजह से सबक्यूटेनियस टिश्यू में आपको एडिमा देखने को मिल सकता है। लेकिन याद रखें सबसे बड़ा क्वेश्चन, जब भी इनफिल्ट्रेशन होगा आप आईवी को स्टॉप कर दें और आप देखेंगे कि उसका जो हैंड है उसमें आपको कूलनेस देखने को मिलेगी, बहुत बड़ा पॉइंट है। अगर बच्चे वार्म देखने को मिलता है तो उसको हम कहते हैं फेलेबाइटिस। अगर एक्सट्रीमिटी कूल देखने को मिलती है तो उसको कहते हैं इन्फिल्ट्रेशन। बाकी ज़्यादातर सिम्टम सेम होते हैं, बस ये मेजर डिफरेंस होता है कि अगर एक्सट्रीमिटी कूल है तो हो सकता है उस मरीज को इन्फिल्ट्रेशन हुआ हो, जबकि अगर आपको एक्सट्रीमिटी वार्म नज़र आ रही है तो वह इन्फेक्शन को दर्शाता है, वह फेलेबाइटिस को दर्शाता है। और हम क्या करेंगे अगर इन्फिल्ट्रेशन और फेलेबाइटिस होगा तो रिमूव द कैन्यूला. बाकी पेलर होना, एडिमा होना, नमनेस होना, पेन होना नॉर्मल है। इसमें भी अगर आप एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ढूंढे तो पेलर हो सकता है। कई बार आपसे मौसमी में लिखेगा पेलर है, कूल है, तो हैंड उसका पेलर हो रहा है, कूल हो रहा है, तो इन्फिल्ट्रेशन के लिए देखिएगा बच्चे। नेक्स्ट आता है normal saline in 0.9%। Normal saline बच्चे 0.9%, नॉर्मल सलाइन इन 0.9%, तो 0.9 ग्राम इन 100 एम एल, ये काफ़ी बार पूछा गया है बच्चे, रिपीट होता है ये। वो कहता है 0.9% से आप क्या समझते हो, आप बताओगे 0.9 ग्राम 100 एम एल में, तो वो आपसे पूछेगा ठीक है अगर आप 0.9% से 0.9 ग्राम समझते हो 100 एम एल में, तो आप मुझे बताइए कि 1000 एम एल में कितना ग्राम हो जाएगा बच्चे, सॉरी 1000 M L, okay wait a sec, I guess, okay लीजिए 1000 एम एल में अगर वो आपसे पूछेगा तो 1000 एम एल में आंसर क्या जाएगा बच्चे, 9 ग्राम। नॉर्मल सी बात है, अगर 0.9 ग्राम हो रहा है 100 एम एल में तो 1000 एम एल में कितना हो जाएगा बच्चे, 9 ग्राम। ये याद रखिएगा, काफ़ी बार पूछता है। 0.9% से आप क्या समझते हैं, 0.9% एन एस से 0.9 ग्राम 100 एम एल में या फिर 9 ग्राम 1000 एम एल में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Osmolarity very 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 important बच्चे, आपको चारों फ्लूइड की ऑस्मोलैरिटी याद होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं। वो कई बार ही आपसे पूछेगा कि नॉर्मल सलाइन जो होता है उसकी ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है बच्चे, 308। याद रखना इस बार का प्रोबेबल क्वेश्चन है कि नॉर्मल सलाइन की ऑस्मोलैरिटी बताइए 308।
वो कह रहा है हाफ एन एस या फिर 0.5 परसेंट एन एस की ऑस्मोलैरिटी बताइए, आंसर जाएगा 154। थर्ड आता है आर एल, आर एल की ऑस्मोलैरिटी बताइए, आंसर जाता है 273। और आर एल का भी पूछा जाता है, एन एस का भी पूछा जाता है। तो आर एल रिंगर लैक्टेट का जो ऑस्मोलैरिटी है वो है 273। और नेक्स्ट है dextrose in water, dextrose in water की जो ऑस्मोलैरिटी है वो है 253। और बच्चे ओ आर एस का भी पूछा जाता है कम्युनिटी पॉइंट ऑफ व्यू से 245। ओके, तो ओ आर एस की ऑस्मोलैरिटी होती है 245, डेक्सट्रोज की होती है 253, आर एल की होती है 273, हाफ एन एस की होती है 154 एंड नॉर्मल सलाइन की होती है 308। ब्लड की ऑस्मोलैरिटी भी पूछता है बच्चे वो आपसे, प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा ब्लड की ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है, है ना, ब्लड की बताइएगा। चलिए नेक्स्ट आता है रिंगर लैक्टेट। तो रिंगर लैक्टेट हम देखते हैं, रिंगर लैक्टेट का कंपोजिशन याद रखना है आपको, क्योंकि कई बार डायरेक्टली पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा आपको रिंगर लैक्टेट में नहीं देखने को मिलेगा या फिर देखने को मिलेगा। तो आपको पता होना चाहिए रिंगर लैक्टेट किन किन चीज़ों से मिलके बना हुआ होता है। पहला है सोडियम आयन, सोडियम आयन जो कि 130 मिलीमोल पर लीटर होते हैं, chloride ion, okay, sodium ion, chloride ion, lactate, potassium ion, calcium ion. तो ये पांच नाम नहीं भूलिएगा। दो चीज़ों की कंपोजिशन कभी मत भूलिएगा बच्चों, एक तो ओ आर एस की कंपोजिशन आपको ऑन टिप्स याद होनी चाहिए और एक आर एल की कंपोजिशन आपको ऑन टिप्स याद होनी चाहिए। तो आपने देखा कि टोटल अगर आप करेंगे इनको तो आपका आंसर आएगा 273। तो ऑस्मोलैरिटी रिंगर लैक्टेट की कितनी होती है 273। तो याद रखिएगा बच्चे, रिंगर लैक्टेट में सोडियम होता है, क्लोराइड होता है, लैक्टेट होता है, पोटेशियम होता है एंड कैल्शियम होता है। नेक्स्ट है बच्चे, अगर किसी को आपने बहुत ज़्यादा फ्लूइड इंट्रोड्यूस करा दिया और उस पेशेंट को होने लग गया है सर्कुलेटरी ओवरलोड, तो अगर उस पेशेंट को सर्कुलेटरी ओवरलोड होगा तो उसमें कौन-कौन से सिम्टम आएंगे ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि मॉस्बी में वो आपसे पूछेगा कि एक पेशेंट को आईवी थेरेपी चल रही थी, अब उसको सर्कुलेटरी ओवरलोड हो गया है, तो निम्नलिखित में से कौन से सिम्टम आएंगे। या फिर वो पूछेगा एक पेशेंट को आईवी थेरेपी चल रही थी, अब उसमें क्रैकल्स देखने को मिल रहे हैं, ऑस्कल्टेशन में डिस्पनिया देखने को मिल रहा है, तो उस पेशेंट को क्या हो गया है, तो हम बताएंगे उस पेशेंट को सर्कुलेटरी ओवरलोड हो गया है। तो देखिए कौन कौन से सिम्टम है, रैपिड ब्रीदिंग, बहुत ज़्यादा टेकिपनिया होना, डिसिपनिया होना, डिफिकल्ट ब्रीदिंग, मॉइस्ट कफ। और बच्चे आपको मॉइस्ट कफ से याद होगा, पल्मोनरी एडिमा की जब हम बात करते हैं, पल्मोनरी एडिमा की बात करते हैं तो हम वहाँ पर पढ़ते हैं कि पल्मोनरी एडिमा में पिंक टिंज्ड स्पूटम देखा जाता है, पिंक टिंज्ड स्पूटम देखा जाता है पल्मोनरी एडिमा में, या याद रखिएगा। और अस्थमा में क्या देखा जाता है बच्चे, Charcot Leyden crystal, Charcot Leyden crystal.
ये मैं सिर्फ ऐसे ही बता रहा हूँ आपको। अस्थमा में चारकोल लेडन क्रिस्टल देखने को मिलता है, पल्मोनरी एडिमा में पिंक टिंज स्पूटम देखने को मिलता है। चलिए, सर्कुलेटरी ओवरलोड में पेशेंट की ब्रीदिंग रैपिड होगी, डिसिपनिया होगा, मॉइस्ट कफ होगा एंड क्रैकल्स होगा। और क्रैकल्स डिफाइनिंग फीचर है बच्चे, काफ़ी बार वो पूछेगा पेशेंट को आईवी थेरेपी चल रही है और क्रैकल्स देखने को मिल रहा है, आंसर जाएगा पेशेंट को सर्कुलेटरी ओवरलोड हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किसी भी पर्सन में फ्लूइड लॉस कभी होता है तो सबसे पहला कौन सा फ्लूइड लॉस होता है? बच्चे देखो, ये वे, ये कोई भी वेसल है, ये बाहर सेल्स हैं, है ना, तो तीन तरह के फ्लूइड होते हैं। अगर वो वेसल्स के अंदर फ्लूइड है तो उसको कहते हैं, उसको कहते हैं इन एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, जो कि इंट्रावस्कुलर होता है, इंट्रावस्कुलर, ठीक है। अगर सेल्स के अंदर फ्लूइड है तो उसको कहते हैं इंट्रा सेलुलर फ्लूइड। अगर यहाँ पर सेल्स के बीच में इंटरस्टिशियल स्पेस में फ्लूइड है तो उसको भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर काउंट में लेते हैं। तो ये कह रहा है कि अगर कभी भी किसी पेशेंट में फ्लूइड लॉस देखने को मिल रहा है तो सबसे पहले फ्लूइड लॉस कहाँ से होता है? आंसर जाएगा this portion, intravascular fluid सबसे पहले लॉस होता है। चलिए, तो काफ़ी बार ये पूछा जाता है टारगेट हाई में कि अगर फ्लूइड लॉस हुआ तो सबसे पहले कहाँ से होगा? इंट्रावस्कुलर। नेक्स्ट है कन्वर्जन ड्यूरिंग डायरिया। काफ़ी बार काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि डायरिया में कन्वर्जन होने का कारण क्या होता है? आंसर जाएगा हाइपोनेट्रीमिया। सोडियम का अमाउंट कम हो जाने की वजह से डायरिया में सीजर्स यानी दौरों का खतरा होता है। नेक्स्ट है सेरिब्रल एडिमा। पूछा जाता है कि सेरिब्रल एडिमा को अगर कभी भी कम करना है, सेरिब्रल एडिमा को अगर कभी भी कम करना है तो उस पेशेंट को दे दो आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक या हाइपरटोनिक। आंसर जाएगा हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। बच्चे कभी भी एडिमा को अगर कम करना है, सेरिब्रल एडिमा को अगर कम करना है तो उस व्यक्ति को दो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है। अभी मैं आपको कुछ तीन कॉन्सेप्ट यहाँ पर बताता हूँ बच्चे। आइसोटोनिक और सेल के बीच में क्या रिलेशन है। आइसोटोनिक जो फ्लूइड होता है, जब वो किसी व्यक्ति के अंदर आप दोगे तो सेल के अंदर की कंसंट्रेशन और सेल के बाहर की कंसंट्रेशन सेम होगी, क्योंकि मैंने आपको बताया आइसोटोनिक की जो कंसंट्रेशन होती है, ऑस्मोलैरिटी होती है, जो ऑस्मोलैरिटी होती है वो इक्वल होती है ब्लड के ऑस्मोलैरिटी के, तो ये दोनों सेम होगी, इसीलिए वाटर अंदर भी जाएगा और बाहर भी आएगा, सेल में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन कभी भी अगर किसी पेशेंट में आप हाइपोटोनिक फ्लूइड देते हो तो अब देखो बच्चे क्या है, अब आपने व्यक्ति को हाइपोटोनिक फ्लूइड दिया तो बाहर तो कंसंट्रेशन बहुत कम है, जबकि अंदर कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है।
तो वाटर हमेशा कहाँ से कहाँ की तरफ मूव करता है बच्चे? जहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा है वहाँ की तरफ पानी खींचा चला जाता है, तो वाटर अंदर जाएगा। हाइपोटोनिक जब भी आप दोगे तो वाटर सेल के अंदर जाएगा, जिसकी वजह से सेल स्वेल कर जाएगी। इसीलिए पूछा जाता है कि हाइपोटोनिक फ्लूइड अगर किसी को दिया जाए तो सेल क्या करेंगी? स्वेल करेंगी बच्चे। अब नेक्स्ट है, आपने हाइपोटोनिक का इसका एग्जाम्पल देखा होगा, किशमिश। अगर आप रात को पानी में किशमिश भिगो दें तो सुबह तक किशमिश मोटी हो जाती है। क्यों बच्चे? क्योंकि किशमिश के अंदर ज़्यादा कंसंट्रेशन था, पानी में कम था, तो पानी अंदर चले जाता है, जिसकी वजह से जो किशमिश है वो स्वेल कर जाती है। तो बच्चे यही हाइपोटोनिक फ्लूइड जब किसी को दिया जाएगा तो सेल स्वेल कर जाएगी। हाइपरटोनिक के केस में मान लो आपने बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन वाला फ्लूइड यहाँ पर पेशेंट को एडमिनिस्टर कर दिया है, three percent saline, saline five percent saline. अब अंदर कंसंट्रेशन कम है, बाहर ज़्यादा है, इसीलिए वाटर बाहर निकलता है, क्योंकि वाटर तो जहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा उस तरफ जाएगा। तो बच्चे सेल क्या हो जाएगी? श्रिंक हो जाएगी। काफ़ी बार डायरेक्टली पूछा हुआ है, हाइपोटोनिक देने पे सेल स्वेल कर जाती है, जबकि हाइपरटोनिक देने पे सेल श्रिंक कर जाती है। नेक्स्ट है बच्चे, कौन सा आईवी कैनुला? हालांकि मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको आईवी कैनुला और उससे बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा, लेकिन एक बात याद रखिएगा, कौन सा आईवी कैनुला यूज़ करेंगे, कितना गेज का यूज़ करेंगे ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए, क्योंकि ये डायरेक्टली पूछा जाता है। तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए जो हम आईवी कैनुला यूज़ करते हैं वो करते हैं 18 गेज का या फिर ग्रीन कलर का। याद रखना, very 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 important, 18 gauge का कैनुला या फिर ग्रीन कलर का जो कैनुला है वो यूज़ किया जाता है ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए। और लास्ट है बच्चे, लास्ट है मैक्रो या फिर माइक्रो ड्रिप सेट। तो मैक्रो में हम वन एम एल में 15 ड्रॉप्स देते हैं। वन एम एल मैक्रो बना हुआ होता है 15 ड्रॉप्स का, और माइक्रो ड्रिप सेट में अगर पूछा जाए तो वन एम एल कितने का बना होता है बच्चे? 60 ड्रॉप का। काफ़ी बार डायरेक्टली पूछा हुआ है। मैक्रो ड्रिप सेट में वन एम एल बना हुआ होता है 15 ड्रॉप्स का, जबकि माइक्रो ड्रिप सेट में वन एम एल बना हुआ होता है 16 ड्रॉप का, यानी वन एम एल को हम कंसिडर करते हैं सिक्सटीन, सिक्सटी ड्रॉप। ओके, तो ये था आज की स्लाइड और इसमें हमने देखा IV FLUID से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो इनको प्लीज़ मार्क करिएगा। Circulatory overload, Ringer lactate, isotonic, osmolarity of fluids याद रखिएगा, कब चेंज करते हैं वो याद रखिएगा, किडनी डिजीज़ में क्या नहीं देंगे वो याद रखिएगा, इनसेंसिबल वाटर लॉस कितना होता है, एवरेज बॉडी वेट कितना फॉर्म होता है और चेंज कब करेंगे, आईवी कैनुला किससे बना होता है, फ्लेबोटॉमी क्या है, आईवी थेरेपी कितने ऊपर हैंग करते हैं, हाइपरटोनिक के एग्जाम्पल, हाइपोटोनिक के एग्जाम्पल, आइसोटोनिक के एग्जाम्पल और कोलोइड एंड क्रिस्टलॉइड के। तो कई बार वो क्वेश्चन पूछता है होल ब्लड किसका एग्जाम्पल है, कोलोइड या crystalloid? Colloid. Packed RBC colloid, albumin colloid, क्योंकि बच्चे इनमें प्रोटीन सेल्स काफ़ी इनसॉल्युबल मॉलिक्यूल काफ़ी लार्ज अमाउंट में है।
ठीक है बच्चों, तो आज की स्लाइड में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। प्लीज़ कमेंट में अपना रिव्यू दीजिएगा, आपको ये क्लास वैल्यूएबल लगी या नहीं, और मुझे अपने ऐसे ही सजेशंस देते रहिए और मुझे कमेंट्स में बताते रहिए कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको लगते हैं कि मुझे कवर करने चाहिए। तो thank you for today, thank you so much.